Hello everyone, this is Shahnila and welcome to my YouTube channel study Edushino. सभी को जय हिंद, सभी को जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग, कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई, जल्दी से मुझे बताइए। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप सभी लोग कैसे हैं? आप यहाँ पर कल आपकी होली भी आने वाली है, तो आपको एडवांस में हैप्पी होली, सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। यहाँ पर हम लोग पढ़ क्या रहे थे, तो यहाँ पर हम लोग पढ़ रहे थे पहाड़ी चित्रकला पढ़ रहे थे। पहाड़ी चित्रकला आपका टॉपिक चल रहा था। पहाड़ी चित्रकला में हम लोगों ने कई क्लासेस को यहाँ पर कंप्लीट किया, ठीक है। इसमें आपकी चार क्लासेस आपकी हो चुकी हैं, चार क्लासेस आपकी यहाँ पर हो चुकी है। ये क्लास नंबर कौन सी हो जाएगी, क्लास नंबर आपकी यहाँ पर फिफ्थ क्लास यहाँ पर हो जाएगी, क्लास फाइव आपकी यहाँ पर है। इससे पहले हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा मैं आपको थोड़ा सा एक मिनट में जल्दी जल्दी बता देती हूँ, क्योंकि हो सकता है कुछ ऐसे स्टूडेंट हो जो पहली बार यहाँ पर मेरे चैनल को विजिट किया हो और उनको चीज़ें नहीं पता होंगी कि क्या क्या चीज़ें हम लोग यहाँ पर राजस्थान सॉरी पहाड़ी शैली में यहाँ पर पढ़ चुके हैं। तो पहाड़ी शैली के फर्स्ट पार्ट में यानी क्लास वन में हम लोगों ने पहाड़ी शैली किस तरीके से अस्तित्व में आती है, पहाड़ी शैली की कौन कौन सी उपशैली है, पहाड़ी शैली की क्या क्या विशेषता है और पहाड़ी शैली के क्या क्या मुख्य तत्व हैं, तो इन सारी चीज़ों को हम लोगों ने क्लास वन में यहाँ पर कंप्लीट किया था। क्लास टू में हम लोगों ने क्या किया, क्लास टू में हम लोगों ने इनकी उपशैली यहाँ पर स्टार्ट की। क्लास टू में हम लोगों ने सबसे पहले किसको पढ़ा था, तो यहाँ पर हम लोगों ने बसोली शैली को कंप्लीट किया। किसको, बसोली शैली आपकी यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। अगर आपने नहीं देखी तो आप बिल्कुल यहाँ पर यहाँ पर इन सारी चीज़ों को देखिए। क्लास थ्री में हम लोगों ने क्या की, क्लास थ्री में हम लोगों ने क्या किया था, गुलेर शैली यहाँ पर हम लोगों ने कंप्लीट की, ठीक है। क्लास थ्री में आपकी कौन सी शैली कंप्लीट हो गई, गुलेर शैली कंप्लीट हो गई। और क्लास फोर में हम लोगों ने कांगड़ा शैली को कंप्लीट किया। क्लास फोर में कौन सी शैली आपकी हो गई, कांगड़ा शैली आपकी यहाँ पर हो गई। क्या इतनी आपने उपशैली इसकी पढ़ रखी है कि नहीं, यानी कि पिछली क्लासेस को आपने देखा है कि नहीं देखा? अगर नहीं देखा तो उसको आप ज़रूर देखिए, बहुत ही बेहतरीन क्लासेस गई हैं। ये जो टॉपिक है, जैसे कि आपका मैंने बताया मुगल शैली, पहाड़ी शैली और आपकी राजस्थानी शैली, ये तीनों ही टॉपिक आपके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेरी जितनी भी क्लासेस हैं आर्ट की वो सारे ही स्टेट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चाहे आप किसी भी स्टेट का आर्ट का एग्ज़ाम दे रहे हो, उन सभी के लिए ये सारी क्लासेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। कुछ लोग यहाँ पर अलग से पूछने लगते हैं कि अलग अलग स्टेट वाले कि क्या मेरे यहाँ पर स्टेट में ये क्लासेस मतलब हैं, यानी कि यहाँ पर हम इसमें अगर आप राजस्थान आर्ट में डाल रहे हैं या आप जो है यहाँ पर क्या कहते हैं उत्तराखंड से डाल रहे हैं, तो बिल्कुल आपकी UP TGT, PGT, KVS, NVS, DT plus B, ठीक है, चाहे राजस्थान हो चाहे उत्तराखंड हो चाहे नेट, जेआरएफ, इन सभी एग्जाम के लिए यहाँ पर ये सारी क्लासेस आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं और आपके क्वेश्चन आपके पेपर में यही सारे टॉपिक पूछे आते हैं, ठीक है। तो आज हम लोग कौन कौन सी शैली कंप्लीट करने वाले हैं, आज हम लोग पढ़ेंगे Kullu shaili पढ़ेंगे और हम लोग पढ़ेंगे Chamba shaili पढ़ेंगे।
कुछ शैलियों को हम लोग क्या करते हैं, डिटेल में पढ़ते हैं और कुछ शैलियों को हम लोग क्या करते हैं, शॉर्ट में पढ़ते हैं। जो शैली आपकी डिटेल में पूछी जाती है उनको डिटेल में पढ़ते हैं, जो शैली हमारी शॉर्ट में पूछी जाती है उन उन शैलियों को हम लोग क्या करते हैं, शॉर्ट में पढ़ते हैं। तो आज की क्लास में Kullu shaili और Chamba shaili दोनों को कवर करेंगे, ठीक है, क्योंकि Kullu shaili Chamba shaili में बहुत ज़्यादा आपके पॉइंट्स नहीं बनते, लेकिन जितने भी बनते हैं वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए क्लास को शुरू से यानी कि स्टार्टिंग से एंड तक देखिए, जिससे कि सारी चीज़ें आपको यहाँ पर समझ में आए, ठीक है। तो जितनी भी क्लासेस आपकी हो चुकी वो बहुत ही बेहतरीन क्लासेस गई हैं। प्लेलिस्ट में सब कुछ सीरियल वाइज आपको मिल जाएगा, तो वहाँ पर से आप देख सकते हैं, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाया करिए, वहाँ पर सारी चीज़ें आपको सीक्वेंस से मिल जाती हैं। प्लेलिस्ट को आप चेक किया करिए, देखेंगे आप यहाँ पर जो मेरा चैनल है उसमें प्लेलिस्ट यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा, उस ऑप्शन में आप देखेंगे तो वहाँ पर चीज़ें आपको मिलेंगी। इसके अलावा आपका यहाँ पर टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम चैनल आपको पता है, है जो टेलीग्राम जो चैनल है वो भी आपका Study Edushino के ही नाम से आपका टेलीग्राम चैनल है। अगर आपने टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो जल्दी से इसको भी ज्वाइन कर लीजिए, जल्दी से आप इस चैनल को यानी कि टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आपको क्या है, पीडीएफ वगैरह यहाँ पर सेंड की जाती है। इसके अलावा क्लास का नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाता है, क्लास का नोटिफिकेशन भी मिल जाता है, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट यहाँ पर कहते हैं कि मैम मेरे पास नोटिफिकेशन नहीं आता है, ठीक है, वो लाइव क्लास नहीं देख पाते हैं साथ साथ में। तो इसलिए यहाँ पर मैं बता दूं कि आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए किया करिए, वहाँ पर मैं यहाँ पर सेंड कर देती हूँ, आपको अपडेट दे देती हूँ कि कब आपकी क्लास होने वाली है, ठीक है। फिलहाल आपकी डेली नाइन पी एम पे आपकी क्लास चलती है, नाइन पी एम पे आपकी डेली क्लास चलती है आर्ट की। आर्ट की क्लास आपकी कितने बजे चलती है, नाइन पी एम पे चलती है, तो आप यहाँ पर क्लास टाइम से आ जाया करिए, ठीक है। तो चीज़ें हो गई। चलिए आज हम क्या पढ़ेंगे, Kullu shaili पढ़ेंगे। Kullu shaili में क्या क्या पढ़ना है देखते हैं यहाँ पर। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए आप अपने साथ कॉपी पेन लेके बैठिए, सारी चीज़ों को नोट डाउन करिए, सारी चीज़ों को नोट्स यहाँ पर बनाइए और अपना रिवीजन करिए। जो पढ़ भी चुके हैं उनका यहाँ पर रिवीजन हो जाएगा, और जिसने नहीं पढ़ी उनको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। जिस टॉपिक को सुन लीजिए यहाँ पर, जिस टॉपिक को आपने मेरी क्लास में पढ़ लिया, ठीक है, मेरे चैनल से पढ़ लिया, जो चीज़ मैंने आपको पढ़ा दी, उस टॉपिक को आपको अलग से बुक में पढ़ने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। एक भी पॉइंट, एक भी पॉइंट आपका नहीं छूटता है। मान लीजिए आपका एक भी, एक आधा पॉइंट छूट भी जाएगा तो हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में हम लोग सारे ही क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। जो क्वेश्चन आपके आ चुके हैं यानी कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, और जो क्वेश्चन आने की संभावना है उन सारे क्वेश्चन को हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के जरिए यहाँ पर कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। तो आप मेरे चैनल पर पूरी तरीके से यहाँ पर ट्रस्ट कर सकते हैं, सारी चीज़ें आपकी बहुत ही बेहतरीन जाती हैं। जितने भी आपके एग्जाम जैसे कि यूपी tgt pgt का एग्जाम गया, इसके अलावा डी ट्रिपल एस बी में भी आपके कई यहाँ पर लोगों का सिलेक्शन हुआ।
यूपी tgt pgt उसमें भी आपका सिलेक्शन हुआ जैसा आपने मुझे कमेंट किया, ठीक है। तो आप बिल्कुल भी बिल्कुल भी परेशान ना होइए कि कुछ भी यहाँ पर छूटने वाला है, ठीक है। सारी चीज़ें आपकी बिल्कुल भी आपकी निःशुल्क चल रही हैं, कोई भी फीस आपको मुझे नहीं देनी है, ठीक है। सब चीज़ें आपकी निःशुल्क चल रही हैं, ठीक है। और आप ये ना सोचिएगा कि यहाँ पर फीस नहीं ली जा रही तो इसका मतलब आपको कोई भी चीज़ यहाँ पर कम पढ़ाई जाएगी या ख़राब पढ़ाई जाएगी, तो बिल्कुल आपको परफेक्ट मटेरियल यहाँ पर मिलने वाला है। क्लियर? चलिए स्टार्ट करते हैं। अब हम लोग क्या स्टार्ट करेंगे, कुल्लू शैली पढ़ते हैं। अब सिर्फ हम लोग टॉपिक से रिलेटेड ही यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। सबसे पहले आप यहाँ पर याद रखेंगे कुल्लू शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय किसे जाता है, तो आपको क्या याद रखना है, जेसी फ्रेंच को कुल्लू शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय जाता है। कुल्लू शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय किसे जाता है, तो आपका एक पॉइंट बन गया, जेसी फ्रेंच को जाता है। जेसी फ्रेंच की एक पुस्तक है, कौन सी? हिमालयन आर्ट। कौन सी पुस्तक इनकी है? हिमालयन आर्ट। तो पूछा जाए अगर आपसे हिमालयन आर्ट पुस्तक किसकी है, तो आपको क्या याद रखना है, तो ये आपकी पुस्तक किसकी है, जेसी फ्रेंच की है। इन्होंने यानी कि कब, 1931 में इस पुस्तक में कुल्लू शैली के बारे में जिक्र किया, यानी कुल्लू शैली का उल्लेख किया, ठीक है। तो हिमालयन आर्ट पुस्तक जो किसकी है, जेसी फ्रेंच की है, जिसमें यानी कि 1931 में 1931 में यहाँ पर क्या किया, कुल्लू चित्र शैली का उल्लेख किया, ठीक है। किसने किया, जेसी फ्रेंच ने किया। कहाँ किया, हिमालयन आर्ट में किया। अगर शायद जेसी फ्रेंच यहाँ पर चीज़ों को नहीं उजागर करते तो हो सकता है हम लोग को चीज़ें ना पता चलती, यानी कि कुल्लू शैली के नाम से भी एक शैली है, शायद हम लोग को ना पता चल पाता, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर चीज़ों को आपको समझ के करना है और आपको पॉइंट टू पॉइंट सारी चीज़ें आपको साथ में लर्न भी करनी है। कुल्लू शैली की अगर हम स्टार्टिंग की बात करें तो कहा जाता है इसका प्रारंभ कब से हो गया था, 1750 के बाद से इसका प्रारंभ हुआ था, ठीक है। 1750 से आसपास का टाइम क्या होता है, कुल्लू शैली का प्रारंभ का टाइम माना जाता है, ठीक है। ये आपको यहाँ पर याद रखना है, ठीक है। तो 1750 के आसपास का जो टाइम है, कहा जाता है इसी टाइम में कुल्लू शैली का क्या है, प्रारंभ यानी कि होना शुरू हो गई थी। कुल्लू शैली का प्राचीन नाम क्या है, कुल्लू शैली का प्राचीन नाम कुछ और था जो हो सकता है आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए, इनमें से कौन से कुल्लू शैली का नाम है, तो आप क्या याद रखेंगे, एक तो आपको याद रखना कुलाटा और दूसरा आप क्या याद रखें कुल्ट। कहीं पर कुल्ट लिखा मिलेगा, कहीं पर कुलाटा लिखा मिलेगा, ठीक है, कहीं पर कुल्टा लिखा मिलेगा। तो इस तरीके से अगर आप नाम याद, अगर इस तरीके से आपको नाम देखने को मिले तो समझ जाइएगा कौन सी शैली ये बात हो रही, कुल्लू शैली की बात हो रही। कौन सी शैली की बात हो रही है, यहाँ पर ये कुल्लू शैली की बात हो रही है। कुल्लू शैली का ही प्राचीन नाम क्या था, कुलाटा भी कुछ लोग कहते थे, या कहीं कहीं पर किसी किसी बुक में आपको कुल्ट भी लिखा मिल जाता है, ठीक है, समझ में बात आई। इसके अलावा इसमें आपको एक राजा याद रखने, कौन सबसे पहले कौन से राजा याद रखने, जगत सिंह, राजा जगत सिंह। किसको याद रखना है, राजा जगत सिंह को आपको याद रखना है। अब क्यों याद रखना है, क्योंकि राजा जगत सिंह को ही कुल्लू शैली का जन्मदाता माना जाता है। कुल्लू शैली को जन्म देने वाला राजा कौन था, राजा जगत सिंह थे। इन्हीं के समय में कुल्लू शैली क्या है, कुल्लू शैली का जन्म होता है।
इसीलिए Kullu shaili के जन्मदाता के रूप में क्या मानेंगे आप? जगत सिंह को मानेंगे। ये जो जगत सिंह थे ये क्या है, वैष्णो धर्म के अनुयायी थे, यानी कि वैष्णो धर्म को मानने वाले थे। अब वैष्णो धर्म किससे संबंधित है? तो आपको पता है भगवान विष्णु जी से संबंधित है, या आप कह सकते हैं किससे, श्री कृष्ण, यानी कि श्री कृष्ण को मानने वालों को क्या बोलते हैं, वैष्णो धर्म के अनुयायी या वैष्णो धर्म संप्रदाय, इस तरीके से यहाँ पर बोलते हैं। तो जगत सिंह यहाँ पर किससे, कौन से धर्म से हो जाएंगे? यहाँ पर वैष्णो धर्म से हो जाएंगे। जबकि शैव धर्म कौन सा होता है, जो आपको किससे मानते हैं, जो शिव भगवान को मानते हैं, वो शैव धर्म के हो जाते हैं। ठीक है, इन्होंने रघुनाथ जी का एक प्रसिद्ध मंदिर बनवाया। किसका? रघुनाथ जी का इन्होंने प्रसिद्ध मंदिर बनवाया। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए रघुनाथ जी का प्रसिद्ध मंदिर कुल्लू में कहाँ, किसने बनवाया, तो आपको क्या याद रखना है, तो राजा जगत सिंह ने बनवाया। ठीक है, जो किस धर्म के, किस धर्म को मानने वाले थे, तो आपको याद रखना है वैष्णो धर्म के अनुयायी थे या वैष्णो, वैष्णो धर्म को मानने वाले थे। इसके अलावा यहाँ पर मैंने आपको बता ही दिया Kullu shaili का जन्म जगत सिंह के समय में हुआ, ये मैंने आपको बता दिया। इसके बाद अगले राजा कौन याद रखने हैं आपको, प्रीतम सिंह को याद रखना है। पूछा जाए Kullu shaili का प्रणेता कौन है, तो आप क्या बताएंगे, प्रणेता के रूप में आपको किसको याद रखना है, तो आपको राजा प्रीतम सिंह को याद रखना है। कुल्लू के चित्रों को तीन भागों में विभा-, विभाजित किया गया। कुल्लू के जो चित्र हैं वो चित्रों को क्या है, तीन जो है कैटेगरी में कैटेगराइज्ड किया गया है, तीन पार्ट्स में यहाँ पर रखा गया है। एक तो आपके कैसे चित्र हो जाएंगे, दरबारी चित्र हो जाएंगे, दूसरे आपके कौन से हो जाएंगे, लोक चित्र हो जाएंगे, और तीसरे आपके कौन से हो जाएंगे, भित्ति चित्र हो जाएंगे। सारी चीज़ों को मैंने बहुत ही सीरियल वाइज यहाँ पर पीडीएफ बनाई है, बहुत ही सीरियल वाइज चीज़ें लिखी है, जिससे कि आपको समझने में बिल्कुल भी परेशानी ना हो और चीज़ें आपको क्लास के साथ साथ में लर्न हो। ठीक है, क्लास के साथ साथ चीज़ें आप लर्न कर लीजिए, क्योंकि आपका जो, जो आपका मतलब सिलेबस है वो क्या है, काफ़ी लंबा सिलेबस है, काफ़ी आपका लेंदी सिलेबस है, इसलिए आप क्लास के साथ साथ ही चीज़ें लर्न किया करिए, जिससे कि आपके ऊपर ज़्यादा बर्डन नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो कुल्लू के चित्रों को तीन भागों में विभाजित किया, कौन कौन से हो जाएंगे, एक तो आपका दरबारी हो जाएगा, दरबारी चित्र हो जाएगा, दूसरा आपका लोक चित्र हो जाएगा, और तीसरा आपका कौन से, भित्ति चित्र यहाँ पर हो जाएंगे। यानी कि तीन, तीन जो है यहाँ पर तीन विषयों के आधार पर चित्र आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, मतलब मिलते तो बहुत विषय के आधार पर। इन चित्रों को क्या है, तीन चीज में क्या, तीन में क्या है कैटेगराइज्ड किया है, किसको, Kullu shaili को। तो आपसे पूछ लिया जाए कि Kullu shaili को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया, तो आपको याद रखना है तीन, कौन कौन से हो जाएंगे, दरबारी चित्र हो जाएंगे, लोक चित्र हो जाएंगे, और इसके अलावा भित्ति चित्र हो जाएंगे। अब हम बात करें Kullu shaili के मुख्य चित्रकार, यहाँ बात करें Kullu shaili के मुख्य चित्रकार हम लोग देखेंगे। वैसे तो आपको बहुत से चित्रकार आपको यहाँ पर मिलेंगे, लेकिन आपको मुख्य चित्रकार के रूप में किसको याद रखना है, एक तो भगवान को याद रखना है, चित्रकार नाम भगवान नाम का एक चित्रकार हो जाएगा, और दूसरा कौन सा हो जाएगा, सजनू। तो भगवान और सजनू आपके Kullu shaili के चित्रकार में आएंगे। भगवान और कुल्लू, भगवान और सजनू आपके किस में आएंगे, Kullu shaili के चित्रकार में आएंगे। हालांकि सजनू आपको और भी शैली में मिल जाता है, आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में सजनू किस में मैंने और बताया था, यानी किस शैली में और आया है, वो भी मैं, आप, वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। चीज़ें आपकी मैं करा चुकी हूँ ना, इसलिए आप यहाँ पर इसका आंसर देंगे कमेंट बॉक्स में कि सजनू Kullu shaili के अलावा किस शैली के चित्रकार यहाँ पर हो जाएंगे।
नेक्स्ट हम बात करते हैं Kullu shaili के प्रमुख चित्र। यहाँ पर देखेंगे कौन कौन से चित्र हैं जो आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको याद रखना है। कौन कौन से हो जाएंगे, तो यहाँ पर आपको राधा कृष्ण कुंज में, राधा कृष्ण कुंज में एक चित्र आपको ये याद रखना है। पतंग और कबूतर उड़ाती स्त्रियां, ये भी आपका किसका हो जाएगा, ये भी आपका Kullu shaili का चित्र हो जाएगा। नेक्स्ट चित्र आपको क्या याद रखना है, गज लक्ष्मी, गज लक्ष्मी भी आपका Kullu shaili का चित्र हो जाएगा। इसके अलावा त्रिपुरा सुंदरी, ये भी चित्र आपको याद रखना है। ये जो चित्र है ये कैसा चित्र है, ये भित्ति चित्र है जो शीश महल की दीवार पे बना हुआ है। यानी कि ये कैसी चित्र है, ये म्यूरल पेंटिंग है। किसकी, कौन सी पेंटिंग है, म्यूरल पेंटिंग। म्यूरल पेंटिंग किसे कहते हैं, जो दीवारों की छत पे और क्या है दीवार पे, सॉरी महल की जो क्या होता है कि आपके छतों पे, जो चित्र आपके छतों पे और क्या है दीवारों पे बने होते हैं उनको बोलते हैं म्यूरल पेंटिंग्स बोलते हैं। ठीक है, म्यूरल पेंटिंग्स के लिए जैसे कि आपकी कौन कौन सी शैली जानी जाती है, जैसे कि आपकी अजंता है, ठीक है, ये सारी जो आपकी शैली है अजंता है, और इसके अलावा क्या कहते हैं शीतल वासल है, तो ये सारी आपकी जो शैलियाँ हैं वो आपकी म्यूरल पेंटिंग्स के लिए जानी जाती है। लेकिन आपको याद रखना है जो आपकी, आपकी जो पहाड़ी शैली है वो आपकी किसके रूप में जानी जाती है, लघु चित्रण के रूप में जानी जाती है। तो आपकी मुगल शैली, पहाड़ी शैली और राजस्थानी शैली वो आपकी किस रूप में जानी जाएगी, तो आपको याद रखना लघु चित्रण के रूप में जानी जाएगी। अगर आपसे पूछ लिया जाए लघु चित्रकला की शुरुआत किस शैली से होती है, तो लघु चित्रकला की जो शुरुआत है वो आपकी किस शैली से होती है, वो आपकी होती है पाल शैली से होती है। ठीक है, याद रखेंगे। अगर पूछा जाए लघु चित्रकला की शुरुआत कैसे होती है, किस शैली से होती है, तो आपको याद रखना है किस शैली से होती है, तो पाल शैली से होती है, याद रखिएगा। ठीक है, तो बिल्कुल भी आप कंफ्यूज नहीं होंगे। पाल शैली ही आपकी क्या है, पाल शैली और अभ्रंश शैली आपकी कौन सी शैली स्टार्ट होती है, पोथी चित्रण स्टार्ट होती है। पाल शैली और अभ्रंश शैली को मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया है, तो आप चैनल पर सर्च करिएगा तो आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। ठीक है, तो याद रखिएगा, ऐसा नहीं कि वहाँ पर आप भित्ति चित्र आ जाए और पहाड़ी शैली में आपको भित्ति चित्र भी मिले, आप वहाँ पर भित्ति चित्र लगा के आ जाए, तो बिल्कुल ऐसा मत करिएगा, वरना क्वेश्चन आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, क्या क्या मैंने बताया, मुगल शैली, राजस्थानी शैली, आपकी पहाड़ी शैली, पाल शैली, ठीक है, अभ्रंश शैली, ये सारी जो शैली है वो आपकी कैसी शैली है, ये लघु चित्रण के लिए फेमस है। समझ में बात आई, इतनी चीज़ आपको यहाँ पर क्लियर हुआ। आगे हम देखते हैं Kullu shaili के महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ पर देखते हैं। अब Kullu shaili में वैसे तो आपको पता ही चल गया, तीन तरीके के आपको चित्र मिल ही जाते हैं। कौन कौन से चित्र हो जाएंगे, मैंने अभी आपको यहाँ पर तीन तरीके के चित्र बताए, जो आपके कौन कौन से, एक तो हो जाएंगे आपके दरबारी चित्र हो जाएंगे, लोक चित्र हो जाएंगे और भित्ति चित्र हो जाएंगे। ठीक है, ये तो हो जाएंगे, यानी कि यहाँ पर आपको भित्ति चित्र भी मिले हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं इसमें और तरीके के चित्र आपको नहीं मिला, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो इसी तरीके से आपको यहाँ पर याद चीज़ें क्या रखनी है कि Kullu shaili के महत्वपूर्ण विषय क्या हैं, यानी किन विषयों पर इन्होंने यानी कि चित्रकारों ने Kullu shaili में काम किया। तो ये भी क्या है आपकी एक धार्मिक, पूरी ऐसे देखा जाए पूरी ही पहाड़ी शैली आपकी क्या है धार्मिक, यहाँ पर धार्मिक चीज़ों के चीज़ें धार्मिक विषयों पे आपको चित्र मिल जाते हैं। पूरी पहाड़ी शैली कैसी शैली है? एक धार्मिक शैली है एक तरीके, एक तरीके से। यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको Kullu shaili में आपको राधा कृष्ण से संबंधित चीज़ें मिल जाती हैं, ठीक है, रामायण से संबंधित चीज़ें मिल जाती हैं, यानी कि रामायण विषयों पर आधारित आपको चित्र मिल जाते हैं, महाभारत के आधार पर चित्र मिल जाते हैं, शिकार के चित्र आपको यहाँ मिल जाते हैं, युद्ध के चित्र आपको मिल जाते हैं और नायिका भेद संबंधी चित्र भी आपको Kullu shaili में मिलते हैं। ठीक है, तो Kullu shaili के महत्वपूर्ण विषय में कौन-कौन से याद रखेंगे? तो राधा कृष्ण याद रखेंगे, रामायण याद रखेंगे, महाभारत याद रखेंगे, युद्ध याद रखेंगे और नायिका भेद याद रखेंगे। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए पूरी पहाड़ी शैली को पहचानने का मुख्य साधन क्या है, अगर आपसे पूछा जाए पूरी पहाड़ी शैली को पहचानने का मुख्य साधन क्या है, तो आपको क्या याद रखना है? आंख है मुख्य मुख्य साधन। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा है तो याद रखिएगा कि पूरी पूरी जो आपकी पहाड़ी शैली उसमें कैसे पहचानेंगे, कौन सी शैली किसमें आती है, तो वहां पर जो मुख्य विशेषता के रूप में आपको क्या याद रखना है, आंख है। और ये क्वेश्चन आपका कई बार एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए आप यहाँ पर याद रखेंगे। नेक्स्ट हम चलते हैं कुल्लू चित्रों का प्राण यहाँ की लोक कला की परंपरा है, यानी कि ये जो शैली है किस पे आधारित है, आपकी लोक कला पे भी आधारित है। जैसे मैंने आपको बताया दरबारी चित्रकला, लोक चित्रकला और कौन सी हो जाएगी, भित्ति चित्रकला। ठीक है, इन तीनों से संबंधित आपको Kullu shaili में मिल जाते हैं। Kullu shaili जैसे कि मैंने आपको बताया था, कुछ शैली आपकी क्या है, मुगल शैली से निकली हुई है और कुछ शैली आपकी लोक कला से निकली हुई। तो इसी तरीके से Kullu shaili आपकी किससे निकली हुई, आपकी हो जाएगी लोक कला से निकली हुई, यहाँ पर उपशैली हो जाएगी। इस तरीके से भी क्वेश्चन आता है कि कौन सी शैली लोक कला में आएगी, कौन सी शैली आपकी मुगल, क्योंकि आपको मैंने बताया था कि जो पहाड़ी शैली है, वो जो आपकी पहाड़ी शैली है, जो मुगल काल से जो चित्रकार आए थे, मुगल काल से जो चित्रकार यहाँ पर जब आए थे और इन चित्रकारों के आने की वजह से ही पहाड़ी चित्रकला को एक नया आयाम मिला था। पहाड़ी चित्रकला से पहाड़ी चित्रकला में एक नई चेंज, नया चेंज आया था। तो इसीलिए यहाँ पर मुगल शैली का प्रभाव भी आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, और मुगल शैली और प्लस राजस्थानी शैली के मिश्रण से ही, मुगल शैली और प्लस राजस्थानी शैली के मिश्रण से ही आपकी कौन सी शैली बनी थी, तो आपकी बनी थी पहाड़ी शैली बनी थी। ठीक है, याद रहे आपको कुछ क्लास वन में मैंने आपको चीज़ बताई थी, राजस्थानी लोक कला यहाँ पर लिख लीजिए, लोक कला भी लिख लीजिए। ठीक है, तो आपको क्या याद रखना, मुगल शैली और राजस्थानी लोक कला के मिश्रण से ही क्या बनती है, आपकी पहाड़ी शैली बनती है। तो इसी तरीके से कुछ शैली आपकी मुगल शैली से अर्जित निकली हुई है और कुछ शैली आपकी लोक कला से निकली हुई है। तो इस तरीके का भी पॉइंट बनता है, इसलिए आप ये भी पॉइंट याद रखेंगे कौन सी शैली किस शैली से निकली हुई है, ऐसे भी आप याद रखेंगे क्योंकि क्वेश्चन आपको किसी भी तरीके से एग्जामिनर पूछ सकता है। ठीक है, मैं सब कुछ आपको बताती चलती हूँ कि एग्जामिनर किस किस तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है, इसलिए आपको इस तरीके से क्वेश्चन आपको क्या करने हैं, याद भी करने हैं। ऐसा नहीं कि आपने सुन तो लिया, आपने याद नहीं किया तो आपकी क्या हो जाएगी, गड़बड़ हो जाएगा। आपको ये ज़रूर याद रखना है कि कौन सी शैली आपकी किससे निकली हुई है। जैसे कि आपको मैंने बसौली शैली, थोड़ा सा मैं आपको बता भी देती हूँ यहाँ पर, जैसे कि आपकी जो बसोली शैली है, बसोली शैली है वो आपकी किससे निकल के आएगी, तो आपको याद रखना लोक कला। बसोली शैली पूछा जाए तो आपको क्या याद रखना, लोक कला या, याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा चंबा भी पूछा जाए तो चंबा भी आपकी कौन, जो अभी आप हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पर, ये भी आपकी क्या है, लोक कला हो जाएगी। और मंडी भी हम लोगों ने पढ़ी अभी, तो मंडी भी आपकी क्या हो जाएगी, मंडी कहाँ पढ़ी, तो यहाँ पर मंडी भी आपकी कौन सी जो लोक कला हो जाएगी। और साथ में आज क्या हम लोग पढ़ रहे थे, तो अभी हम लोगों ने क्या पढ़ी, कुल्लू पढ़ी, ठीक है, कौन सी पढ़ी, कुल्लू। तो ये जो शैली है ये आपकी क्या है, लोक कला से निकली हुई यहाँ पर आपकी उपशैली हो जाएंगी। अब मैंने आपको बताया शैली बोले उपशैली बोले, ठीक है, वो एक ही चीज़ है। अगर पहाड़ी चित्रकला बोलते हैं तो ये सारी शैली हो जाएंगी, अगर पहाड़ी शैली बोलते हैं तो ये सारी क्या हो जाएंगी, आपकी उपशैली हो जाएंगी। उसी तरीके से जो आपकी जम्मू शैली है, कांगड़ा शैली है, गुलेर शैली है, वो आपकी क्या है, मुगल शैली से निकली हुई क्या है, उपशैली है या शैली है। ठीक, समझ में बात आई। तो इतनी चीज़ें आपको मैंने यहाँ पर कल, क्लियर कर दी कि किस किस तरीके से आपका एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है, याद रखिएगा। चलिए यहाँ पर क्या स्टार्ट करते हैं अब हम लोग चंबा, ठीक है। तो आपकी कुल्लू शैली कंप्लीट हो गई। कुल्लू शैली में सिर्फ आपको इतने ही पॉइंट्स आपको यहाँ पर लर्न करने हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक क्या हो जाएगा आपका, चंबा हो जाएगा। चंबा को भी आज ही की क्लास में हम लोग कवर करेंगे। चंबा राज्य की स्थापना कब हुई थी, तो याद रखिएगा दसवीं शताब्दी में चंबा राज्य की स्थापना हुई थी। तो दसवीं शताब्दी में चंबा राज्य की स्थापना हुई थी, जो हिमाचल प्रदेश के अंतर्गत आता है। पूरी पहाड़ी शैली आपको मैंने बताया था, यानी कि पहाड़ों की जो शैली है उसको क्या बोलते हैं, पहाड़ी शैली बोलते हैं। जो आपकी पहाड़ों की शैली है उसी को क्या बोलते हैं, पहाड़ी शैली बोलते हैं। मैंने आपको बताया था क्लास वन जो आपकी हुई थी उसमें बताया था कि भारत के हिमालय क्षेत्र की तलहटी में जो भी राज्य हुए और उस राज्य में जो कला उभर के आती है उसको बोलते हैं पहाड़ी कला बोलते हैं, या पहाड़ी शैली बोलते हैं, या पहाड़ी चित्रकला बोलते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से जो चंबा है वो आपका किस राज्य में आएगा, वो आपका किस में आएगा, हिमाचल प्रदेश में आएगा, ठीक है। इसे कला की क्या कहा जाता है, घाटी भी कहा जाता है। किसे, यानी कि हिमाचल प्रदेश को क्या है, कला की घाटी भी कहा जाता है। याद रखेंगे कैसे आपको चीज़ें कैसे पढ़नी है, जैसे मैं आपको समझा के पढ़ाती हूँ वही चीज़ें आपको दिमाग में सेट रखनी है, क्योंकि आपको पता है अगर आप ugc NET का एग्जाम देते हैं तो वहाँ पर चीज़ों को क्या करते हैं, बहुत ही मतलब कथन से यहाँ पर रिलेट करके तब चीज़ें यहाँ पर पूछी जाती हैं। तो उसी तरीके से याद रखना है, जैसे कि आपका जम्मू कश्मीर है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, तो इन जगहों पर जो शैली आपकी पनपी उसको क्या बोलते हैं, पहाड़ी शैली बोलते हैं। क्लियर, कहाँ कहाँ पर, जम्मू शैली हो, जम्मू कश्मीर हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश हो जाएगा। इसके अलावा आपके क्या है, उत्तराखंड हो जाएगा। तो इन जगहों पर जो शैली आपकी निकल के आती है, जो कला निकल के आती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, पहाड़ी कला बोलते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको क्लास वन में यहाँ पर सारी चीज़ें डिस्कस की थी, तो इसलिए क्लास वन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है, ठीक है। ये हो गया। नेक्स्ट हम चलते हैं, नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं।
नामकरण। अब देखेंगे यहाँ पर नामकरण, राजा साहिल। अब यहाँ पर जो इसका नाम पड़ा, कौन सा नाम पड़ा, यहाँ पर जो आपका ये नाम, एक मिनट रुकिए जरा सा, हम्म ठीक है, जैसे कि आपका चंबा है, तो Chamba shaili इसका नाम कैसे पड़ा, यानी कि चंबा कैसे नाम पड़ा, इसकी हम लोग बात करते हैं। तो कौन से राजा आपको याद रखना, साहिल वर्मन की पुत्री एक थी जिनका नाम क्या था, चंपावती था। यानी कि साहिल वर्मन की पुत्री का नाम क्या था, चंपावती था। ठीक, क्या नाम था, चंपावती था। ठीक है, और इस नगर का नाम इसी के नाम पे क्या पड़ा, चंपापुरी पड़ा। ठीक है, यानी कि इसका नाम क्या था, चंपापुरी पड़ा। ठीक है, समझिए मैं बात क्या बता रही हूँ, चंपापुरी। समझिए पहले चीज़ों को कि एक राजा कौन थे, साहिल वर्मन नाम के राजा थे, जिनकी पुत्री का नाम क्या था, चंपावती था। और चंपावती के नाम पे ही इस नगर का नाम क्या पड़ा, चंपापुरी पड़ा। ठीक है, फिर होता क्या है आपको पता है कि नाम होता कुछ है और आगे चल कर के क्या है, वो क्या होता है, नाम अलग चीज़ में क्या है, कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, तो आपने देखा होगा नाम कुछ होता अलग है, लेकिन यहाँ पर क्या है, जैसे जैसे चीज़ें बीतती, जैसे जैसे टाइम बीतता है, उसमें क्या है, बोलने में सबके अलग अलग होने की वजह से, प्रोनाउंसिएशन अलग होने होने की वजह से, उच्चारण अलग अलग होने की वजह से वो क्या है, क्या है, नाम क्या है, बदल जाता है। तो उसी तरीके से साहिल वर्मन की पुत्री चंपावती के नाम पर जो चंपापुरी जो नाम पड़ा था, वो क्या है, बाद में किस नाम से यहाँ पर विख्यात होता है, चंबा नाम से विख्यात होता है। तो चंपा से क्या बन गया, यहाँ पर चंबा बन गया। और चंबा में जो क्या है शैली, यहाँ पर जो शैली यहाँ पर पनपी उसको क्या बोलेंगे, Chamba shaili यहाँ पर बोलेंगे। क्लियर हुआ, चीज़ क्लियर हुई कि किस तरीके से यहाँ पर क्या कर दिया गया, नाम का बिल्कुल नामकरण क्या जो हुआ था उसका क्या है, बदलाव हो गया। ठीक है, तो आपने देखा भी होगा कि नाम कुछ कोई वैसे भी है, आपने देखा कोई बात आपने किसी को बताई और वो क्या करता है, वो इंसान दूसरे को बताता तो और ढंग से बताता है, तीसरे को बताता है और ढंग से बताता है, यानी कि मिर्च मसाला लगा करके चीज़ें क्या हो जाती हैं, तब्दील हो जाती हैं, यानी कि चेंज हो जाती हैं। उसी तरीके से चंपा से क्या बन गया, चंबा यहाँ पर बन गया। और किस नाम से प्रसिद्ध हो गया, तो चंबा यहाँ पर नाम से प्रसिद्ध हुआ। और यहाँ पर जो आपकी कला पनपी उसको क्या बोलेंगे, चंबा कला या Chamba shaili या चंबा चित्रकला, इस तरीके से यहाँ पर बोलेंगे। क्लियर? तो इतनी चीज़ें आपको नामकरण में मैंने यहाँ पर समझाई। I hope आपको चीज़ें ज़रूर समझ में आई होंगी। अगर आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं तो वीडियो को लाइक करना भाई नहीं भूलेंगे, ठीक है। और सबसे पहले वीडियो को शेयर करना तो बिल्कुल नहीं भूलेंगे, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को शेयर नहीं करते हैं तो ये बहुत गलत बात हो जाती है। तो सभी स्टूडेंट, हालांकि बहुत से स्टूडेंट करते हैं, लेकिन आपसे मैं जितने भी स्टूडेंट इस क्लास को देख रहे हैं उन सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करती हूँ, उन सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करती हूँ कि इन जो जितनी भी आपकी क्लासेज हैं इनको ज़रूर आप शेयर किया करिए। शेयर करने से क्या होगा, सारे और स्टूडेंट यहाँ पर आएंगे, जितने ज़्यादा स्टूडेंट होंगे उतना ही मुझे पढ़ाने में इंटरेस्ट आएगा, ठीक है। जितने ज़्यादा स्टूडेंट होते हैं, देखा है आपने, तो उतना ही पढ़ाने में क्या है मज़ा आता है, उतने ही मैं इंटरेस्ट से आपको पढ़ाऊंगी, ठीक है। फिलहाल जितने हैं उतने ही मेरे लिए बहुत हैं।
आप लोग इतने ही जो जो स्टूडेंट है, जो सीरियस है, सुनिए, इस टाइम जो देख रहा है, आप देखिए, आप जो इस टाइम जो देख रहा है, तो इस इस टाइम जितने भी बच्चे देख रहे हैं, जितने भी स्टूडेंट देखें, वो आपके क्या बहुत ज़्यादा सीरियस स्टूडेंट है। क्योंकि आप जब देखते हैं, जब आपका नोटिफिकेशन आता है, जब आपका नोटिफिकेशन आता है, तब बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर जुड़ जाते हैं। जब मैं, जब आपकी यूपी tgt pgt की क्लास चलती थी, ठीक है, जब आपके यूपी tgt और pgt की यहाँ पर क्लास चलती थी, तो आपके कम से कम हंड्रेड, सॉरी हंड्रेड बता रही हूँ, थाउजेंड यहाँ पर बच्चे तक के यहाँ पर आ जाते थे, यानी कि लाइव बच्चे एक हज़ार तक के यहाँ पर लेंथ यहाँ पर स्ट्रेंथ आपकी पहुँच जाती थी, यानी कि एक हज़ार बच्चों की भी स्ट्रेंथ यहाँ पर पहुँच जाती थी। लेकिन आप इस टाइम जो है देख सकते हैं स्टूडेंट की संख्या, तो ऐसे ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं, साल भर मेहनत करते हैं, और कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो नोटिफिकेशन आने के बाद यहाँ पर मेहनत करते हैं। तो आप समझ सकते हैं सिलेक्शन किसका होना चाहिए या किसका होगा, ठीक है। तो मैं जानती हूँ कि जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं वो सीरियस स्टूडेंट है और आने वाली वैकेंसीज में उनको ज़रूर ही सिलेक्शन मिलेगा। मुझे ऐसा लगता है कि आपको कहीं ना कहीं आपको केवीएस में या आपके यूपी tgt pgt में या डी टी प्लस भी आने वाले एग्जाम में, ठीक है, इनमें से कहीं ना कहीं आपको एक सीट ज़रूर मिलेगी। ये मेरी आप सभी के लिए दुआ है कि आप लोग जल्दी से एक सीट यहाँ पर लीजिए और मुझे कॉमेंट करके बताइए। चलिए चित्रकार की बात करते हैं, तो यहाँ पर चित्रकार कौन-कौन से हो जाएंगे, मंगलू हो जाएंगे, दुर्गा हो जाएंगे, लहरू हो जाएंगे, निक्का हो जाएंगे, ईश्वर हो जाएंगे, हीरालाल हो जाएंगे, वंशीधर हो जाएंगे, कृष्ण हो जाएंगे। तो इतने चित्रकार आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, मंगलू, दुर्गा, लहरू, निक्का, ईश्वर, हीरालाल और वंशीधर और कृष्ण। इतने चित्रकारों को आपको किसमें याद रखना है, इसमें आपको यानी कि Chamba shaili में आपको इतने चित्रकारों को यहाँ पर याद रखना है, ठीक है। प्रमुख चित्र इनका कौन सा, पनिहारिन एक जो चित्र है वो इनका क्या है, प्रमुख चित्र हो जाएगा, ठीक है। जो पनिहारिन जो चित्र है वो आपका Chamba shaili का एक प्रमुख चित्र है, वो आपको इतने ही चित्र आपको किसमें याद रखने हैं, ठीक है। तो Chamba shaili में आपको यही वाला एक चित्र सिर्फ याद रखना है जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए आप याद रखेंगे, ठीक है। जिस शैली में जितनी चीज़ पूछी जा रही है उतनी चीज़ें हम लोग यहाँ पर पढ़ लें ना, ज़्यादा चीज़ें पढ़ेंगे क्योंकि ज़्यादा यहाँ पर पढ़ने की ज़रूरत क्या है, जब इतनी चीज़ें पूछी जाती है इसमें तो क्या ज़रूरत है पढ़ने की इसमें, ठीक है। तो जो चीज़ें डिटेल में पढ़नी, पढ़नी थी वो मैंने आपको डिटेल में भी पढ़ाई, ऐसा नहीं कि मैंने आपको डिटेल में नहीं पढ़ाई, सारी चीज़ें मैंने आपको डिटेल में पढ़ाई। तो उसी तरीके से हम लोग यहाँ पर चीज़ें पढ़ लें, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है कि Chamba shaili के महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ पर देखेंगे। इसमें क्या है महत्वपूर्ण तथ्य, ठीक है, बहुत लेंथी टॉपिक यहाँ पर ये नहीं है, देख लेते हैं कितना चीज़ें बची हैं। हाँ अभी आपकी हैं, ठीक है, अभी आपका काफ़ी यहाँ पर पोर्शन बाकी है। सबसे पहले देखेंगे Chamba shaili के महत्वपूर्ण तथ्य देख लेंगे। चंबा में चित्र शैली का आरंभ मैंने आपको क्या बताया था, राजा उदय सिंह को जाता है, ठीक है, और प्रणेता किसको जाएगा, प्रीतम सिंह को जाएगा। उदय किसको जाएगा, राजा उदय सिंह को जाएगा। उदय सिंह के काल में ही Chamba shaili क्या है, Chamba shaili का जन्म होता है। लेकिन उम्मेद सिंह के गद्दी पर बैठने से चंबा की चित्रकारी में एक नवीन अध्याय मिला।
ये बड़ा ही कला प्रेमी शासक था। कौन? यहाँ पर बात किसकी हो रही है? राजा किसकी? उम्मेद सिंह की बात हो रही है। उदय किसमें हुआ था? उदय हुआ था, उदय सिंह में हुआ था। और यहाँ पर याद रखना है, जब उदय सिंह के बाद उसके आगे चलकर क्या है, उम्मेद सिंह जब है गद्दी पर बैठते हैं तो उम्मेद सिंह जो राजा थे वो क्या है आपके बहुत ही ज़्यादा कला प्रेमी शासक हुए। ठीक है, इसीलिए क्या है इनके काल में Chamba shaili का खूब विकास यहाँ पर होता है। ठीक है, तो याद रखेंगे एक तो राजा उदय सिंह को और राजा प्रीतम सिंह को और कौन से हो जाएंगे उम्मेद सिंह को। इतने राजा आपके Chamba shaili में आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर याद रखने हैं। ठीक है, आगे हम बात करेंगे जो उम्मेद सिंह थे, जो आपके बहुत ज़्यादा कला प्रेमी शासक थे, इन्होंने क्या है कला को बहुत बढ़ावा दिया। इन्होंने क्या है रंग महल का निर्माण करवाया। ठीक है, कब निर्माण कराया? सत्रह सौ पचपन में इन्होंने रंग महल का निर्माण कराया। किसने कराया? तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है, रंग महल का निर्माण किसने कराया, तो आपको याद रखना उम्मेद सिंह ने करवाया। अब आप क्या करेंगे, रंग महल में भित्ति बनवाने की परंपरा शुरू की गई। ठीक है, मैंने आपको क्या बताया कि उम्मेद सिंह बहुत ज़्यादा कला प्रेमी शासक हुए, इसीलिए क्या है उन्होंने रंग महल बनवाया और रंग महल में भित्ति यहाँ पर, यहाँ पर रंग महल में चित्र बनवाने की परंपरा भी यहाँ पर स्टार्ट होती है। अगर आपसे पूछा जाए रंग महल में चित्र बनवाने की परंपरा कहाँ से स्टार्ट होती है, तो आपको याद रखना उम्मेद सिंह के समय से यहाँ पर स्टार्ट होती है। उसने क्या है अखंड चंडी महल की चंबा में ही आधारशिला रखी। ठीक है, अखंड चंडी महल की चंबा में ही आधारशिला रखी। कहने का मतलब रंग महल पूछा जाए तो उम्मेद सिंह, चंडी महल पूछा जाए तो उम्मेद सिंह। ठीक है, तो ये चंडी महल आपका कहाँ बना हुआ है, तो वो भी आपका चंबा में ही बना हुआ है। तो ये आपको यहाँ पर उम्मेद सिंह के बारे में इतनी चीज़ें आपको याद रखना है। पूछा जाए रंग महल का निर्माण किसने कराया, तो क्या बताएंगे, उम्मेद सिंह ने कराया। रंग महल का निर्माण किसने कराया, तो उम्मेद सिंह ने कराया। ठीक है, और यहाँ पर चंडी महल की आधारशिला किसने रखी, यानी चंडी महल की नींव किसने रखी, तो वो भी आपको क्या हो जाएगा, उम्मेद सिंह ही हो जाएगा। ठीक है, जो आपका चंबा है वो किस जो है क्षेत्र में आता है, तो आपका हिमाचल प्रदेश में आता है। चंबा आपकी किस किस वजह से फेमस है, तो चंबा आपके रुमालों की वजह से फेमस है। अब रुमालों में क्या फेमस है, रुमालों में क्या एक कढ़ाई होती थी जिसको बोलते हैं कशीदाकारी कढ़ाई बोलते हैं। ठीक है, तो कशीदाकारी, कशीदाकारी जो कढ़ाई होती है, ठीक है, जो किसमें यहाँ पर रुमालों पे की गई, जो आपकी क्या है बहुत ज़्यादा फेमस है, कशीदाकारी। ठीक है, पूछा जाएगा कि चंबा आपकी किस वजह से फेमस है, तो रुमालों के लिए क्या है विश्व प्रसिद्ध है, यानी कि पूरे विश्व में रुमालों के लिए क्या प्रसिद्ध है, तो आपको याद रखना चंबा क्षेत्र यहाँ पर प्रसिद्ध है। ठीक है, इस पे क्या है एक बहुत बढ़िया कढ़ाई होती थी जिसे बोलते थे कशीदाकारी बोलते थे, ये आप यहाँ पर याद रखेंगे। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है कि चंबा जो है किस वजह से फेमस है, तो रुमालों की वजह से फेमस है। ये क्वेश्चन आपका आया हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या बनता है, Chamba shaili के भित्ति चित्र को प्रकाश में लाने का श्रेय किसे जाता है, तो Chamba shaili में जो भित्ति चित्र आपके बने हैं उसको प्रकाश में लाने का श्रेय किसे जाता है, तो आपको याद रखना एनसी मेहता को जाता है। किसको जाता है?
एनसी मेहता को जाता है। ठीक है, याद रखेंगे कि जो आपकी चंबा शैली में जो आपके भित्ति चित्र मिलते हैं उनको प्रकाश में लाने का श्रेय किसे जाता है? एनसी मेहता को जाता है। जबकि Kullu shaili को, यानी कि Kullu shaili को अगर पूछा जाए प्रकाश में लाने का श्रेय किसे जाता है, तो आप क्या याद रखेंगे? तो जेसी फ्रेंच को याद रखेंगे। ठीक है, तो दोनों ही क्वेश्चन आपको यहाँ पर याद रखने हैं। Kullu shaili को प्रकाश में लाने का श्रेय किसे जाएगा? तो जेसी फ्रेंच को जाएगा। ठीक है, जेसी फ्रेंच को जाएगा। और जबकि चंबा शैली के जो भित्ति चित्र हैं उनको प्रकाश में लाने का श्रेय किसे जाता है? एनसी मेहता को जाता है। चंबा शैली के सर्वाधिक चित्र जो है वो आपके किस संग्रहालय में संग्रहित है? तो आपको याद रखना भूरी संग्रहालय में संग्रहित है। ठीक है, तो भूरी सिंह संग्रहालय चंबा में ही है और इसके अलावा भूरी सिंह संग्रहालय में संग्रहित है। इसके अलावा आपके राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली, उसमें भी आपको किसके? चंबा शैली के चित्र मिल जाते हैं। लेकिन क्वेश्चन अगर आपसे आएगा कि चंबा शैली के सर्वाधिक चित्र कहाँ पर संग्रहित है, तो आपको क्या याद रखना है? भूरी सिंह संग्रहालय या भूरी संग्रहालय चंबा में यहाँ पर संग्रहित हैं चंबा शैली के चित्र। ठीक, इतनी चीज़ आपको यहाँ पर भूरी सिंह से आपको याद रखनी है। भूरी सिंह का यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, इसलिए आपको यहाँ पर याद रखना है। ठीक है, समझ में बात आई? तो आपको चंबा का बहुत बड़ा जो है संग्रह जो है, चंबा शैली का बहुत बड़ा संग्रह आपको कहाँ मिल जाता है? वो आपको मिल जाता है भूरी सिंह संग्रहालय, भूरी सिंह म्यूजियम में आपको मिल जाता है। क्लियर, इतनी चीज़ आपकी हो गई। अब हम देखेंगे चंबा शैली की यहाँ पर हम लोग विशेषता यहाँ पर देखेंगे। ठीक है, बस कुछ पॉइंट्स बचे हैं, आपकी क्लास यहाँ पर एंड होने वाली है। चंबा शैली लोक कला से प्रेरणा पाकर विकसित हुई। अभी मैंने आपको बता ही दिया स्टार्टिंग में कि आपकी जो चंबा शैली भी है वो क्या है, लोक कला से प्रेरणा पाकर के विकसित हुई। तो आपकी चंबा शैली, Kullu shaili, इसके अलावा बसौली शैली, मंडी शैली, गढ़वाल शैली, ये सारी जो शैली है वो आपकी किससे निकली हुई है, लोक कला से निकली हुई शैली है। ठीक है, याद रखेंगे। फिर बात करते हैं चंबा में जो चित्रकार, जो चंबा में चित्रकार ने चित्रकारी यानी कि चित्रकारी जो की है जिसमें रेखाएं का यूज़ किया है, चंबा के चित्र में क्या है, बारीक और कोमल रेखाओं का प्रयोग किया गया है। ठीक है, तो चंबा में किस तरीके की रेखाएं बनी है, बारीक और कोमल रेखाएं आपको चंबा में मिल जाती हैं, यानी चंबा शैली के चित्रों में आपको बारीक और कोमल रेखाओं का अंकन आपको यहाँ पर मिलता है। चंबा में मानव आकृतियां प्राय कैसी बनाई गई, खड़ी बनाई गई। जो आपकी मानव आकृतियां बनी है वो किस पोजीशन में बनी है, वो खड़ी अवस्था में बनाई गई हैं। ठीक है, उनको ज़्यादातर, अब ये नहीं कि सारे ही चित्र आपको खड़े मिल जाएंगे तो ऐसा नहीं है, ज़्यादातर आपको जो चित्र मिलते हैं वो आपकी क्या है, खड़ी पोजीशन में बने हैं, किसमें, चंबा शैली में बने हैं। ठीक है, तो क्या क्या चीज़ें मैंने आपको बताई। चंबा शैली आपकी रुमालों के लिए प्रसिद्ध है। चंबा शैली के ज़्यादातर चित्र आपके कहाँ पर, भूरी संग्रहालय में संग्रहित हैं। चंबा शैली के जो भित्ति चित्र हैं उनको एनसी मेहता प्रकाश में लाए। चंबा शैली किससे निकली हुई है, तो आपकी लोक कला से निकली हुई है। बारीक और कोमल रेखाओं का अंकन चंबा शैली में हुआ है। ठीक है, प्रमुख विषय कौन कौन से हो जाएंगे, तो इसमें भी आपको धार्मिक चीज़ों के आधार पर चित्र मिल जाते हैं। जैसे कि इसमें भी आपको महाभारत है, रामायण है, भगवत गीता है, भगवत पुराण है, दुर्गा सप्तशती है, तो इन सब विषयों पे चित्र आपको मिल जाते हैं। किस पे किस पे? महाभारत हो जाएगा, रामायण हो जाएगा, भगवत पुराण हो जाएगा, दुर्गा दुर्गा सप्तशती हो जाएगा। तो इन सभी चीज़ों के, इन सभी विषयों के आधार पर चित्र आपको किस में मिल जाते हैं? तो इसमें किस में मिल जाते हैं? तो आपको याद रखना Chamba shaili में मिल जाते हैं, दुर्गा सप्तशती, ठीक है। तो इन सभी विषयों के आधार पर आपको Chamba shaili में चित्र यहाँ पर मिल जाते हैं। तो इतनी चीज़ें मैंने आपको Chamba shaili में बताई, तो मुझे उम्मीद पूरी है कि आपको चीज़ें ज़रूर समझ में आई होंगी। अगर आपको चीज़ें समझ में आई हैं तो आप मुझे ज़रूर कॉमेंट करके बताइएगा। आप लोग जब मुझे कमेंट करके बताते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मेरा काम कुछ अच्छा जा रहा है। मैं, क्योंकि मैं हमेशा से यही चाहती थी कि मैं कुछ ऐसा करूं, यानी कि अगर मैं पैसा अर्न भी करूं, ठीक है, अगर मैं पैसा कमाऊं तो कुछ अच्छे काम करके कमाऊं, ठीक है, यानी कि उससे क्या है दूसरों का कम से कम भला तो हो। देखिए पैसा कमाना कोई बुरी बात नहीं, लेकिन पैसा आपको कैसे कमाना चाहिए, पैसा आप ऐसे कमाइए कि दूसरे का भी उससे कुछ भला हो। ऐसा नहीं आपने कुछ देखा हो, कुछ वीडियोस आपकी रोस्टिंग वाली वीडियोस बनी होती हैं जिसमें क्या करते हैं एक दूसरे की बुराई यहाँ पर कर रहे हैं, एक दूसरे की टांग खिंचाई कर रहे हैं, तो उस तरीके से आपका पैसा बल्कि क्या होता है ज़्यादा ही आता है। आपने देखा होगा जो आपकी रोस्टिंग वाली वीडियोज़ होती हैं या कह सकते हैं जो रिएक्शन वाली वीडियोस होती हैं या एक तरीके के व्लॉग्स जो होते हैं, जो घर की चीज़ें मतलब या मतलब कुछ भी नेगेटिव चीज़ दिखाते हैं, तो उनमें क्या करते हैं देखा होगा व्यूज़ बहुत ज़बरदस्त तरीके से आते हैं। क्यों? क्योंकि चीज़ों को, लोगों को कैसी चीज़ें चाहिए, नेगेटिव चीज़ें ज़्यादा चाहिए उनको। जहाँ पर लोगों की बुराई चली, जहाँ पर गालियाँ चली, उस तरीके की चीज़ें लोगों को पसंद आती हैं, ठीक है। लेकिन मुझे ऐसा कोई काम नहीं करना जिससे लोगों का कोई नुकसान हो। मुझे सिर्फ हमेशा मेरी सोच यही थी कि मैं कुछ ऐसा करूँ जिससे लोगों का फ़ायदा हो, ठीक है, चाहे वो किसी धर्म का हो, चाहे वो किसी ज़ात का हो, चाहे किसी वो आ, क्या कहते हैं किसी भी जगह का हो, ठीक है, उससे मुझे कोई लेना देना नहीं होता है, ठीक है। तो अगर आपको मेरा काम, मेरा पढ़ाने का तरीका, मेरे जहाँ पर जो टॉपिक मैं क्लियर करती हूँ वो तरीका आपको अच्छा लगता है तो आप मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसके अलावा कोई भी आपकी प्रॉब्लम हो, मतलब कहने का मतलब आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई भी आपकी प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट करके लिख सकते हैं, ठीक है। तो इतनी चीज़ आपको समझ में आ गई, आपकी Chamba shaili और Kullu shaili आपकी हो गई यहाँ पर। अब मैं कुछ आपसे क्वेश्चन कर लेती हूँ तो उन क्वेश्चन का आंसर आप देंगे। आज मैं दो ही क्वेश्चन करूँगी, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करूँगी, आज मैं आपसे दो ही क्वेश्चन करूँगी। सबसे पहले आप मुझे ये बताएंगे Kullu shaili को प्रकाश में लाने का श्रेय किससे दिया जाता है, ठीक है। Kullu shaili के चित्रों को, Kullu shaili के चित्रों को प्रकाश में लाने का श्रेय किसे मिला, ठीक है, प्रकाश में लाने का श्रेय किसे दिया जाता है। तो आप ये क्वेश्चन बताएंगे, एक क्वेश्चन आपका ये होगा, एक क्वेश्चन आप ये बताएंगे। देखिए क्वेश्चन मैं इसलिए पूछती हूँ कि मुझे पता चले कि कितने स्टूडेंट मेरे हैं जो मेरे एक एक बात को क्या है बहुत ही सीरियस सीरियसली लेते हैं। ऐसा नहीं कि मैं खाली ऐसे बोलते रहती हूँ और लोग सोचते हैं ये तो ऐसे बोलती रहती हैं, ऐसा तो नहीं है। तो इसी वजह से मैं यहाँ पर क्वेश्चन पूछती हूँ।
ठीक है, तो दूसरा क्वेश्चन मैं पूछ लेती हूँ कि आपके जो Chamba shaili के अधिकतर चित्र कहाँ पर संग्रहित हैं? Chamba shaili के अधिकतर चित्र आपके किस संग्रहालय में, किस म्यूजियम में संग्रहित है? तो ये आपका क्वेश्चन टू हो गया। दो क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ठीक है, तो समझ में चीज़ें आई, इतना हो गया। अब नेक्स्ट क्लास हम लोग क्या पढ़ने वाले, गढ़वाल शैली यहाँ पर पढ़ेंगे। ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास आपकी कौन सी होगी, गढ़वाल शैली से रिलेटेड आपकी क्लास होगी। देखते हैं गढ़वाल शैली के साथ में एक और शैली हम लोग पढ़ेंगे, देखेंगे गढ़वाल शैली भी हालांकि बहुत लंबा टॉपिक हो जाएगा ना, तो हो सकता है गढ़वाल शैली एक ही एक ही क्लास में हम लोग कंप्लीट करें। चलिए इस क्लास को हम लोग यहीं एंड करते हैं। अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। सभी को जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, खुश रहिए और अच्छे से आप होली सेलिब्रेट करिए। और आपको सभी सभी स्टूडेंट को, जितने भी हमारी क्लास देख रहे हैं उन सभी स्टूडेंट को मेरी तरफ से होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ठीक है, आप लोग गुजिया बनाइएगा, मेरे लिए गुजिया ज़रूर रखिएगा, मैं ज़रूर आपके घर आऊँगी। आप लोग तो मुझे बुलाएंगे नहीं तो मैं खुद आपके घर आऊँगी। ठीक है, मजाक कर रही हूँ। तो सभी को जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए। सभी को जय हिंद, जय Bharat. Thank you so much for watching my video. Thank you so much, thank you so much.